नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप सब ठीक होंगे। जो महिलाएं अपने नौवें महीने में हैं या आपकी डिलीवरी मार्च महीने में या अप्रैल महीने में होने वाली है, ऐसे में क्या होगा, आपकी बॉडी में अब normal delivery के हार्मोन्स जो हैं वो बनने शुरू हो गए हैं। यानी कि आपका बच्चा normal delivery के लिए रेडी हो चुका है, अपनी पोजीशन ले चुका है प्रॉपर, आपकी बॉडी भी रेडी हो जाती है normal delivery के लिए या डिलीवरी के लिए। तो ऐसे में जब बच्चा नीचे की ओर खिसक जाता है तो धीरे-धीरे करके आपके बच्चेदानी का मुंह खुलना शुरू होता है। जितना ज़्यादा ज़रूरी बच्चे का नीचे की ओर आना है, उससे बेहद ज़्यादा ज़रूरी बच्चेदानी के मुंह का खुलना होता है। जब तक बच्चेदानी का मुंह आठ से दस सेंटीमीटर नहीं खुलता है, आपकी normal delivery नहीं हो पाती है। ऐसा नहीं है बच्चेदानी का मुंह एक बार में आठ से दस सेंटीमीटर खुल जाएगा, ये धीरे-धीरे करके और आपकी डिलीवरी डेट से दस से बारह दिन पहले से खुलना शुरू हो जाता है, स्मूथ होना शुरू हो जाता है। ऐसे में महिलाओं को बहुत ज़्यादा टेंशन रहती है कि बच्चेदानी खुली नहीं खुली, normal delivery होगी नहीं होगी। आप भी जानना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो में प्रॉपर डिटेल में हम बात करने वाले हैं कि जब बच्चेदानी का मुंह खुलता है तो महिलाएं कैसा महसूस करती हैं, क्या-क्या लक्षण आपको नज़र आते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को हम शुरू करते हैं। उससे पहले चैनल में हमारे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना ना भूलें। तो नौवां महीना फ्रेंड एक ऐसा समय है जिस दौरान आपको कभी भी कॉन्ट्रैक्शन शुरू हो सकते हैं और आपकी डिलीवरी हो सकती है। ज़रूरी नहीं है कि बच्चेदानी का मुंह नौवें महीने में खुले या आपकी ईडीडी के आसपास खुले, बच्चेदानी का मुंह कभी भी खुल सकता है और आपको कॉन्ट्रैक्शन आ सकते हैं। तो ऐसे में आपको इन बातों पर विशेषकर ध्यान देना है जो बताएंगे कि आपकी बच्चेदानी स्मूथ होनी यानी कि उसका मुंह पतला होना शुरू हो चुका है। जिसमें सबसे पहला आता है डिस्चार्ज। डिस्चार्ज यानी कि वाइट डिस्चार्ज जो कि होल प्रेगनेंसी आपको होता है, लेकिन जब बच्चेदानी का मुंह आपकी खुल जाता है तो ये डिस्चार्ज आपको चिपचिपा, ट्रांसपेरेंट और पानी की तरह आने लगता है। इसका जो पैटर्न है वो आपको बलगम की तरह नज़र आएगा, ठीक है। और जब बच्चेदानी प्रॉपर तरीके से खुल जाती है तो बच्चेदानी के मुंह पर लगा हुआ म्यूकस प्लग यानी कि म्यूकसी प्लग जो बलगम की तरह दिखने में होता है वो डिस्चार्ज हो जाता है। काफ़ी महिलाओं में देखा जाता है कि एक बार में थक्का नज़र आता है भूरे रंग का, सफ़ेद रंग का या पिंक कलर का। और काफ़ी महिलाओं में धीरे-धीरे करके जब वो यूरिन पास करती हैं आपको हल्के फुल्के वाइटिश कलर के कण आ सकते हैं डिस्चार्ज फॉर्म में, जिससे आप अनुमान लगा सकते हैं कि बच्चेदानी पतली होनी यानी कि बच्चेदानी का मुंह खुलना शुरू हो गया है। आपको डरना नहीं है, घबराना नहीं है। दूसरा होता है योनि मार्ग में आपको दबाव, झंझनाहट, प्रेशर महसूस होना। काफ़ी महिलाओं में देखा जाता है कि उन्हें सूजन भी महसूस होती है क्योंकि बच्चा प्रॉपर तरीके से श्रेणी में फिक्स हो जाता है, जिसके बाद बच्चे का पूरा भार आपके योनि में आ जाता है। बच्चेदानी धीरे धीरे करके खुलनी जब शुरू हो जाती है तो ये दर्द आपको धीरे धीरे करके ज़्यादा बढ़ने लगता है। आपको चलने फिरने में, करवट लेने में, यहाँ तक कि जब आप यूरिन पास करती हैं आपको प्रेशर, दबाव, दर्द महसूस हो सकता है। तो ये संकेत करता है कि आपकी डिलीवरी अब नज़दीक है। काफ़ी महिलाओं में जब बच्चेदानी धीरे धीरे करके खुलनी शुरू हो जाती है, चार से पाँच सेंटीमीटर तक पहुंच जाती है, तो लूज़ मोशन की समस्या देखी जाती है, क्योंकि आपकी बॉडी में रिलैक्सिन हार्मोन रिलीज़ होता है जो आपकी आंतों को भी रिलैक्स करता है, पेट में जगह बनाने के लिए कि बच्चे को प्रॉपर जगह मिल सके और बच्चा normal delivery में तीन से चार पुश में बाहर आ जाए। तो जब आपकी आंतें साफ़ रहेंगी तो आसान रहता है बच्चे को बाहर निकालना। तो रिलैक्सिन हार्मोन आपके आंतों को, आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को भी रिलैक्स करता है और महिलाओं में लूज मोशन की समस्या देखी जाती है। आपको इसके लिए भी डरना नहीं है। ये भी संकेत करता है कि बच्चेदानी खुलनी शुरू हो गई है। पेट के निचले हिस्से में दर्द, प्रेशर, दबाव महसूस होगा। कमर के निचले हिस्से में आपको कॉन्टीन्यूसली हल्का हल्का दर्द रहता है। ये दर्द ये दर्द हल्का हल्का है तो बताता है कि डिलीवरी कभी भी हो सकती है, लेकिन धीरे धीरे करके ये दर्द बढ़ने लगे, पीठ से कमर में, कमर से पीठ में आने लगे, तो ये बताता है कि अब आपकी डिलीवरी कम समय में होने वाली है, एक से दो दिन में हो जाएगी। वहीं पेशाब की बात करें तो पेशाब आपको बहुत ज़्यादा आने लगता है, क्योंकि बच्चे का पूरा भार अब पेशाब की थैली पर पड़ेगा। ज़्यादा मात्रा में पेशाब की थैली पेशाब को होल्ड नहीं कर पाएगी और आपको सेंसेशन लगती है कि पेशाब आने वाला है। ये सारे संकेत दर्शाते हैं कि बच्चा डिलीवरी के लिए तैयार हो चुका है, बच्चेदानी का मुंह खुलना शुरू हो गया है। वहीं अगर डिस्चार्ज आपको लाल रंग का आ रहा है, हरे रंग का आ रहा है, तो ये अच्छा संकेत नहीं बताता है। ये बताता है कि बच्चे ने अंदर पॉटी कर दी है या बच्चा प्रॉपर तरीके से रेडी हो चुका है, अब आपकी डिलीवरी जल्द से जल्द होने वाली है। इस कंडीशन में महिलाओं को ईडीडी का भी इंतज़ार नहीं करना है। ये प्रॉपर तरीके से बताता है कि बच्चेदानी प्रॉपर तरीके से खुल चुकी है, अब बच्चा कभी भी इस दुनिया में आ सकता है। तो आपको इनमें से क्या-क्या लक्षण नज़र आ रहे हैं, हमें comment बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।